आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। ये चैनल में जो भी मैं वीडियो डाल रहा हूँ वो इस हिसाब से डाल रहा हूँ कि जो साधकों के लिए ज़रूरी हों, उनकी Sadhana के समय में भी, प्रारंभ में भी, बीच में भी और बाद में भी कभी भी आवश्यकताएं पड़े उनको जो भी, तो उनको ये इन्फॉर्मेशन उनके पास रहनी चाहिए और ये जो भी जो जितनी भी आवश्यक जानकारी है वो इस इस चैनल में वीडियो के माध्यम से मैं डाल रहा हूँ। तो इसलिए कोई भी वीडियो को स्किप ना करें और पूरे वीडियो पूरे पूरे देखें। एक तो ये बात है। दूसरा ये कि ये जो अब मैं आपको इस जो ये इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है वैदिक HAVAN Vidhi भाग एक। तो इसमें मैं यहाँ से जो है वैदिक HAVAN Vidhi के बारे में भी जो मैं एक सीरीज़ के तरीके से मैं कुछ वीडियोस डालूंगा, वो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे, तो उनको ज़रूर देखिएगा। ये इस दृष्टि से डाल रहा हूँ कि ये जो हवन विधियाँ हैं छोटी हों, दस से पंद्रह मिनट के अंदर में हों और बहुत ही इफ़ेक्टिव हों। तो जैसे कि किसी के पास समय कुछ नहीं है, कोई कुछ भी नहीं कर सकता, तो कम से कम इतना हवन ज़रूर कर लें। ये बात सही है कि हवन एक जो है हवन के साथ साथ Sadhana और भी करनी चाहिए, तो वो उसके लिए Sadhana पक्ष में जो है चीज़ें जो साधनाएँ दी हुई हैं उनको देखना है। लेकिन यदि समय कम है तो इसको भी करा कर लेना चाहिए, मतलब कंटिन्यूटी मेंटेन रखनी चाहिए। और ये हवन विधियाँ ऐसी हैं कि जो कि मूल जो साधनाएँ जो कि Sadhana पक्ष में दी हुई हैं उनको भी सपोर्ट करेंगी। यानी कि अगर उसके साथ वो Sadhana करी जाए, ये भी करा जाए तो बहुत और ज़्यादा इफेक्ट आएगा उसका। लेकिन जैसे कि कुछ लोग जिनके पास ऐसा होता है कि मतलब इस तरीके से रहता है कि उनके अंदर एक दबाव सा रहता है, उनके अपने जो भी मन में रहेगा, उनके तरह तरीके की दुविधाएं, शंकाएं इत्यादि रहती हैं, तो वो साधनाओं में आगे नहीं बढ़ पाते हैं किसी वजह से। तो वो सारे जितने भी कारण होते हैं उनके सब अपने किसी न किसी दबाव के कारण होते हैं, पाश बंधन इत्यादि के कारण होते हैं। वो सारे मैंने वीडियोस बनाए, उनको आप लोग देखिएगा तो समझ में आएगा। जो लोग अभी तक ये वीडियो सारे देखते चले आ रहे हैं शुरुआत से, तो वो उनके सामने काफ़ी कुछ पृष्ठभूमि जो है वो सामने आ गई होगी, तो उनको जो है इसमें ज़्यादा कुछ संदेह रह नहीं जाएगा इस इन विधियों के बारे में भी। अब जिन्होंने पहला सीधे ही वीडियो पहले देख रहे होंगे तो उनको उनको मन में हो सकता है संदेह रहे, तो उनको पूरे पूरे वीडियोस देखने चाहिए। ये वीडियो नंबर है वन सिक्सटी टू, एक सौ बासठ, इसका मतलब वन एक एक सौ इकसठ तक के वीडियो बन चुके हैं, उनको सारों को देखना चाहिए। हाँ, मतलब एक पूरा एक दृष्टिकोण विकसित हो तो और कन्विक्शन भी बनता है और सफलता भी मिलती है। तो जब कोई बिल्कुल सोचे कि मैं प्रारंभिक Sadhana नहीं कर पा रहा हूँ, जो भी मन में उसकी दुविधा आ रही हो, तो कम से कम अपने अपने पूरी इच्छा शक्ति के साथ में ये अगर हवन विधियाँ भी कर ली जाए तो भी मान लीजिए उसका एक स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा ये।
उस दृष्टि से भी मैं कुछ यहाँ पे साधनाएं दे रहा हूँ जो कि हों, बट ये साथ ध्यान रखना है। इसके लिए जो मैंने जो वीडियोस बनाए हैं, वेद और गुरु 29 नंबर का है, 29 नंबर का, 40 नंबर का है वैदिक जीवन कैसे जिए, और 84 नंबर का है साधना की तैयारी, ये इसके बैकग्राउंड में है। और इसमें जो आप वीडियो देखेंगे इनमें आपको एक बात समझ में आ जाएगी कि बिना सत्य सदाचार के किसी भी आध्यात्मिक उपाय में सफलता नहीं मिलती। और दूसरा ये कि जितने भी आध्यात्मिक उपाय हैं वो कर्म फल के सिद्धांत पर आधारित हैं। और कर्म मानी कि आप साधना करेंगे ये कर्म में आता है, और जितने भी कर्म होते हैं उनमें साधना का कर्म सर्वोच्च कर्म कहलाता है, क्योंकि ये जो है अपने इस पाशों को काटते हुए भगवान की तरफ ले जाता है, मोक्ष प्राप्ति कराता है, इसलिए उसको जो है मुक्ति का भी कर्म कहते हैं। ये कर्म साधना जो कर्म होता है सर्वोच्च कर्म कहलाता है। लेकिन यदि सत्य सदाचार ना हो, जो कि कर्म फल के सिद्धांत के मूल आधार है, तो किसी भी साधना में सफलता नहीं मिलेगी, चाहे कितने हज़ारों यज्ञ कर लिए जाएं, सारे लाखों जो है अपने मंत्र जप कर लिए जाएं या और किसी भी प्रकार की विधि कर ली जाए, लेकिन सत्य सदाचार नहीं होगा तो कुछ भी नहीं होगा। इसलिए इस विधि को जो करने के लिए मैं विशेष रूप से जो कि सत्य सदाचार का पालन करने वाले लोग हैं उनको तो बहुत सफलता अच्छी मिलेगी, लेकिन जो इस प्रकार का पालन नहीं कर रहे उनको सफलता की गुंजाइश शून्य के बराबर समझना चाहिए, उनको सफलता नहीं मिलेगी। उनको कोई अन्य उपायों को अपना ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए, ये सब उपाय उनको काम नहीं करेंगे। कम से कम ये जो आध्यात्मिक उपाय हैं वो काम नहीं करेंगे। और यदि किसी ने मान लीजिए जो भी उसने अपने कर्म रहे हों उसके अगर ये सोच ले कि अब जितना भी मैंने झूठ बोलना था बोल लिया, गलत काम करना था कर लिया, अब मैं नहीं करूँगा, ये कन्विक्शन हो, उसके बाद में भी अगर इन साधनाओं में उतरे, इन हवन विधियों में उतरे, तब भी ठीक है, तभी एक मतलब गुंजाइश है कि कुछ सफलता मिले उसे। लेकिन कोई सोचे कि नहीं मैं वो भी करता रहूँगा और ये भी करता रहूँगा, तो फिर उसके लिए जो एक मेरा वीडियो है सुर असुर असुर वाली सीरीज़ देख लीजिएगा, उसमें समझ में आ जाएंगे कि वो कौन लोग होते हैं कि जो कि झूठ भी बोलेंगे और साधनाएं भी करेंगे, तो उनको सफलता नहीं मिलती। फिर उनका क्या अंत होता है उन सारे वीडियो में वर्णित है। मैं वीडियो को नहीं लंबा कर रहा हूँ यहाँ पे। तो मैं वैदिक हवन विधि भाग एक पार्ट, इसका नाम है अनिष्ट विघ्न निवारण सुख शांति प्राप्ति। ये है Atharvaveda Samhita में एक सूक्त है, उसके बारे में मैं पहले चर्चा कर दूंगा, फिर आपको बताऊंगा क्या करना है उसमें। वो जो सूक्त है उसमें उसके जो ऋषि हैं ब्रह्मा हैं, और इसके जो देवता हैं वो शांति हैं और मंत्रोक्त हैं। इसमें जो जो मंत्र है पहला वाला, उसका मतलब यह है कि जितने भी लोक हैं, द्युलोक, पृथ्वीलोक और अंतरिक्ष लोक, और समुद्र का जल और जितनी औषधियाँ हैं, ये सारे जो है, जो भी अनिष्ट हमारे जीवन में उत्पन्न हो रहे हैं, उनको निवारण करें और सुख शांति प्रदान करें। अगले मंत्र में है, पूर्व जन्म में किए गए कर्म हमारे लिए शांति प्रदायक हो और जो भी कार्य हमने अभी करे भी नहीं है, वो भी हमारे लिए शांति प्रदायक हो। भूत और भविष्य काल दोनों हमारे लिए शांति प्रदायक हो। सभी कर्मों में हमें शांति और सुख मिले। अगले मंत्र में है जो देवी सरस्वती हैं, अगर हम, वो हमारे उस दोषों को समाप्त कर दें, जिसके द्वारा हमने लोगों को अपशब्द कहे यानी गालियाँ दी हैं, उस दोष से हमको मुक्त करें और हमको शांति प्रदान करें। अगले मंत्र में है कि जो जगत का मूल कारण है मन, इसके द्वारा भी अगर कुछ गंदे काम हो गए हों तो उस कर्मों के जो प्रभाव है उनको भी कर्मों के प्रभाव से भी हमको शांति प्रदान करें। इसके अलावा अगले मंत्र में है, पांच ज्ञान ज्ञानेंद्रियाँ जो हैं, उनसे यदि कोई अपराध कर्म हमसे हो गया हो तो उससे भी हमको शांति प्रदान करें। अगले मंत्र में है जो सूर्य देवता, वरुण देवता, विष्णुदेव, प्रजापति, इंद्रदेव, बृहस्पति और अर्यमा देव, ये सभी देवता हमें शांति प्रदान करें। फिर अगले मंत्र में है मित्र, वरुण और विवस्वान देवता, अंतक देव, ये सब हमको शांति प्रदान करें। जो भी अनिष्टकारक ग्रह हैं वो भी हमको शांति प्रदान करें। और मतलब ये बड़ी बात है कि अनिष्टकारक ग्रह से भी आप करें, शांति प्रदान करें। और इसके बाद जो है, जो भूकंप आता है, यानी जो पृथ्वी हिलती है, उस उसमें भी हमको शांति प्रदान करें। कहीं से अगर आसमान से कोई जैसे तारा टूट के गिर जाता है, उल्कापात कहते हैं, वो भी अगर हो तो भी हमको शांति प्रदान करें। कहीं पृथ्वी कटी हुई हो, यानी कि कहीं इस तरीके से हो कि जैसे कहते हैं ना कि पृथ्वी में गड्ढा हो, खाई बनी हो, इस तरीके की चीज़ें हो, वहाँ पे भी गिरने का डर डर जो होता है, वहाँ पे भी हमको शांति प्रदान करें। इसके बाद जो है, जो जितनी भी जादू टोना करे जाते हैं, विचार क्रियाएं होती हैं, कृत्या प्रयोग करे जाते हैं, ये भी हमको शांति प्रदान करें। ये भी बहुत बड़ी बात है कि कोई जादू टोना कर रहा हो और वो भी हमारे लिए शांति प्रदान करने वाला बन जाए। भूमि भूमि में खोद कर किए गए प्रयोग भी हमारे लिए घातक ना हो। सभी प्रकार के विघ्न जो है वो शांत हो जाए। अगले मंत्र में है, जो भी इस तरीके के मारक ग्रह हैं और राहु हैं ग्रह, ये या जो रुद्र देवता हैं उनके जो उनका जो दंड है, ये सब भी हमारे लिए शांति प्रदायक हो। इसके बाद अगला मंत्र में है, ग्यारह रुद्र, आठ वसुगण, बारह आदित्य, सभी प्रकार की अग्नियाँ, इंद्र देवता, सप्तर्षि और बृहस्पति देव, ये भी हमको सब शांति प्रदान करें और हमारा कल्याण करें। परब्रह्म, अगले मंत्र में परब्रह्म और ब्रह्मा जी, सभी वेद, सात लोक, सात ऋषि, सभी अग्नियाँ, इनके द्वारा हमारे, इनके द्वारा हमारा कल्याण का मार्ग प्रशस्त हो और सभी प्रकार के जो मतलब इंद्र देवता है, और ब्रह्मा जी, विश्व विश्व देवा और सब सारे देवता हमारे लिए आगे के, के लिए कल्याण का मार्ग प्रशस्त करें। अगले मंत्र में है जो सप्तऋषि हैं उनके पास जितनी भी विद्याएं हैं शांति प्रदान शांति प्रदान करने की, उनके द्वारा हमारा कल्याण हो और हमें सभी ओर से सुख, शांति और निर्भयता की प्राप्ति हो। इसके बाद अगला मंत्र है जो कि अंतिम मंत्र है, इसमें है कि पृथ्वी, अंतरिक्ष, द्युलोक, जल, औषधि, वनस्पति और सभी देवता हमारे लिए शांतिप्रद हो और हम शांति से भी आगे असीम शांति को प्राप्त करें। और हम जो है इन शांति प्रक्रियाओं के द्वारा हमको जो हमने खराब कर्म करें, क्रूर कर्म करें, पाप पूर्ण फल जिनसे हमको मिल रहा है, उन सबों को हटा दें और हमको शांति प्रदान करें। वे सभी भी हमारे लिए कल्याणकारी हों। ये एक इस सूक्त में प्रार्थना करी गई है। अब इसमें क्या है कि इसमें हवन करना है इस सूक्त का। पहले तो मैं बता दूं कि सूक्त है कहाँ ये। ये सूक्त जो है आपको मिलेगा Atharvaveda Samhita में, उन्नीसवें चैप्टर का नवा सूक्त है ये, नाइन। तो आपके घर में संहिताएं होनी चाहिए। मैंने कई वीडियो में बताया है कि संहिताएं जो होती हैं, मैं उपनिषद की बात नहीं कर रहा, चारों वेदों की संहिताएं होनी चाहिए। तो उससे भी घर में बहुत पॉजिटिव असर आता है। ऊपर से फिर आप ये शायद जो है वैदिक हवन जो विधियाँ आपको मैं बताऊंगा इस पूरी सीरीज़ में, तो आपको वो करते जाएंगे तो भी आपको काफ़ी कुछ अपने अंदर में चेंज लगेगा। बाकी और विधियों के लिए जो पुराने जो वीडियोज़ हैं उनको देखिएगा। वीडियो नंबर वन एक सौ साठ नंबर जो है उसमें देखिएगा, उसमें दुष्ट आत्माएं, मारण तंत्र प्रयोग और दुष्ट पितरों से मुक्ति के वैदिक तांत्रिक उपाय, ये बहुत ज़रूरी है और इसको देखिएगा। तो अब मैं इसमें विधि बता रहा हूँ हवन क्या करना है। हवन के लिए आप जो मेरे मैंने वीडियो पहले इसका बताया आपको, वीडियो नंबर ट्वेंटी नाइन वेदा गुरु और वैदिक जीवन कैसे दिए भाग चालीस, वो देखिएगा। और यज्ञ की जो है प्लेलिस्ट देखिएगा, उसमें आपको चीज़ें मिल जाएंगी कैसे क्या करना है। बट इसमें यह है कि जितने भी जो भी इस सूक्त में जितने भी मंत्र दिए हैं, हर मंत्र के आगे में स्वाहा लगा के आहुतियाँ जो है हवन कुंड में डालनी है। ये करना है, मतलब हवन कुंड सामने रख के बैठना है और अपना अग्नि अग्नि प्रज्वलित करके और उसमें जो है सबसे पहले पांच बार गायत्री मंत्र को मंत्र बोल के स्वाहा करके जो है आहुति देनी है। उसके बाद एक इनके इस सूक्त के एक एक मंत्र को, जो इसमें ये मंत्र हैं करीब चौदह मंत्र हैं इसमें, तो चौदह मंत्र यानी कि चौदह बार आपको आहुति डालनी पड़ेगी। एक एक मंत्र के आगे बोल के स्वाहा करके आहुति डालनी है। और फिर चौदह आहुति जब हो जाए तो फिर उसके बाद पांच बार और गायत्री मंत्र का आहुति डालनी है, बस इतना है।
पंचपात्र वगैरह के बारे में सारी जिसमें जल लेके बैठना है, कैसे बैठना है, वो सारी बातें मैंने साधना की तैयारी में भी बताई हैं, वो भी देखिएगा। यज्ञ वाली प्लेलिस्ट में भी देखिएगा तो चीज़ें आपको और क्लियर हो जाएंगी। लेकिन इस वैदिक हवन विधि भाग एक पार्ट वन में मैंने आपको ये बताया कि इसको, इस विधि को अगर किया जाए तो भी बहुत चीज़ें होती है जो कि एकदम से, जैसे कहते हैं हेड स्टार्ट करना एकदम से, या किक स्टार्ट करना कि अपनी कि साधना हो नहीं रही है, हम करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं, ये पाश है, वो बंधन है, इस तरीके का है, तो वो सारी स्थितियों के लिए भी ये क्रैक करने की स्थिति हो सकती है, आगे बढ़ने की स्थिति को बना सकता है ये ये जो वैदिक साधना विधि भाग एक बता रहा हूँ, भाग दो भी या भाग तीन भी और आगे भी आएंगे, उन सबों को भी देखिएगा और सबको ट्राई करना है। केवल एक ही विधि पे नहीं चिपक जाना है कि भाई यही करूँगा और आगे कुछ नहीं करूँगा, ऐसा काम नहीं करना चाहिए। साधकों को जो भी सही सही विधियाँ मिल जाए उनको एक एक दो दो बार ज़रूर करना चाहिए, तो उनको समझ में आने लग जाएगा कौन सी उनके लिए सही है और फिर उसको अपने अंदर में धीमे धीमे समाहितीकरण करना चाहिए। ये एक तरीका होता है। लेकिन प्रारंभिक रूप से सबसे पहले अपना विल पावर बहुत ज़रूरी होनी चाहिए। अगर विल पावर से तो ही स्टार्ट होगा, तो जब किंतु परंतु किंतु परंतु करते हुए समय होता जा रहा है और इधर उधर की बातें सुन रहे हैं, छोटे छोटे टोने टुटके कर रहे हैं और बस सिर्फ समय नष्ट हो रहा है, उसके बजाय ये जो उस तरीके की बात जो विधियाँ बता रहा हूँ ये बहुत ही इफेक्टिव विधियाँ हैं उस जो कि कम समय में भी बहुत अच्छा जो है प्रभाव देती हैं। लेकिन इनको कंटिन्यू कंटिन्यू करना चाहिए और आगे की विधियों को भी ट्राई करते रहना चाहिए। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।